हेलो फ्रेंड्स, मैं mamta आप लोगों को स्वागत करती हूँ मेरी lsmart rasoi में। आज हम बनाएंगे टैंगी सैंडविच। इसमें टैंगीपन लाने के लिए, यानी कि इसे टैंगी बनाने के लिए हमने यूज किया है tamatar, nimbu ras, aamchur powder और tomato sauce. आप बहुत तरह के sandwich बनाए होंगे, पर इसे बनाकर देखिए, ये चटपटा के साथ बहुत ही मज़ेदार लगेगी। इसे बच्चे तो बहुत प्यार से खाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो चलिए देर किए बिना इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने चार स्लाइस वाइट ब्रेड लिए हैं। ब्रेड हमेशा ताज़ी लें। अगर आप ब्राउन ब्रेड लेना चाहें तो उसे भी ले सकते हैं। इसकी स्टफिंग बनाने के लिए हम एक पैन को गैस पर बैठाएंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे एक मीडियम साइज चॉप प्याज। इसे थोड़ी देर भूनेंगे, ज़्यादा इसे भूननी नहीं है, क्रंची ही रखना है। अब इसमें डालें दो तीन फ्लेक्स चॉप्ड किए हुए गार्लिक के। इसे भी थोड़ी भून लें, बस इसका कच्चापन निकालना है। अब इसमें डालें एक बड़े चॉप्ड किए हुए tamatar. इसमें थोड़ा tamatar ज़्यादा ही डालें, जिससे sandwich टैंगी लगेगी, sandwich में खट्टापन आएगा। tamatar को थोड़ी गल जाने दें। अब इसमें डालें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब इसमें डालें नमक। अब इसमें हम डालेंगे चार मीडियम साइज उबले हुए आलू। ये हमने आलू को पहले ही बॉईल करके मैश कर लिया था। अब इसे मिक्स कर ले। इसे चटपटा बनाने के लिए एक छोटे चम्मच चाट मसाला डाल दें। चाट मसाला डालने पर sandwich बहुत ही अच्छी लगती है। अब डालें एक छोटा चम्मच aamchur powder. इसे थोड़ी मिला लें। इसे थोड़ी मिलाने के बाद इसमें डालें एक नींबू का रस,
इससे ये और टेंगी बनेगी।
अब इसे भी अच्छी तरह मिला लें। ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है।
अब एक तवा को गैस पर बैठाएं। मैं ये ट्रेडिशनल लोहे वाली तवा में इसे बनाऊंगी। इसमें ब्रेड सिकती बहुत अच्छी है। अब थोड़ी सी गाय घी से इसे चिकना कर लें। मुझे घी पसंद है, इसलिए मैं घी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे बटर या फिर कुकिंग ऑयल से भी बना सकते हैं। अब घी पर एक स्लाइस ब्रेड रखें। ब्रेड पर टमाटो सॉस को अच्छी तरह लगाएं। इस पर अब हमने जो स्टफिंग तैयार की है उसे डालकर फैलाएं। अब और एक स्लाइस ब्रेड लें और उस पर भी टमाटो सॉस स्प्रेड करें। अब ब्रेड के सॉस वाली पार्ट को नीचे करके ब्रेड पर रख लें। अब इसके ऊपर अच्छी तरह घी स्प्रेड करें। अब इसे पलट दें। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर सिक गई है, कलर भी कितना अच्छा आया है।
अब इसे पलट कर दूसरी तरफ भी सेक लें।
अब इसे निकाल लें। इसी प्रोसेस से अब दूसरी वाली सैंडविच बनाएंगे। ये हमने घी डाला। अब इस पर ब्रेड की स्लाइस डालेंगे। इस पर सॉस स्प्रेड करेंगे। फिर स्टफिंग डालकर फैलाएंगे। ये और एक स्लाइस ब्रेड पर सॉस लगाकर उस पर रखेंगे। थोड़ी घी लगाएंगे। अब इसे पलटकर सेकेंगे। ये हो गई तैयार। अब इसे बीच से कट करते हैं। देखिए ये कितनी क्रिस्पी बनी है। ये लीजिए क्रिस्पी चटपटी और टैंगी सैंडविच बनकर तैयार है। इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, तो इसे बनाएं ज़रूर और इसका मज़ा लें। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक बटन पर क्लिक करें और इसे शेयर करना ना भूलें। Thank you friends, bye bye. मिलते हैं अगले वीडियो में।